आप सभी को मेरा नमस्कार तो दोस्तो आज मैं आपके लिए इस वीडियो में गणेजी भगवान की बहुती सुन्दर कहानी लेकर आई हूँ तो प्रेम से बोलिए गणेजी भगवान की जे हो दोस्तो एक समय की बात है एक गाउं में एक बुडिया माई अपने बेटे बहु कोते पोतियों के साथ रहती थी गणेजी महराज की करपा से बुडिया माई के घर अंधन और सुख की कोई कमी नहीं थी बेटे बहु बुडिया माई को पूरा मान सम्मान देते थे बुडिया माई अपना पूरा समय गणेजी महराज की पोजा आर्चना में वैतित करती थी हर रोज मंदिर जाती पूजापाट करती कथा कहानी सुनती थी भजन कीर्टन करती थी एक दिन बुढिया माई का छोटा बेटा बोला कि मा तुम गणेजी की इतनी पूजापाट करती हो और गणेजी महाराज का भी आशिर्वात तुम पर है हुने की करपा से अपने घर में किसी चीज की कोई कमी नहीं है फिर भी तुम हर समय पूजापाट में क्यू लगी रहती हो बुढिया माई बोली बेटा गणेजी महाराज की करपा से मेरे पास सब कुछ है बस एक ही इच्छा है किस कहीं गणेजी महराज के दर्सन हो जाए और यह देश छूड जाए मा की बास सुनकर बेटा हसने लगा और बोला मा गणेजी महराज ऐसे नहीं मिलते उने पाने के लिए घर बार छोड़ना पड़ता है जंगलों में घूमना पड़ता है सादू संतों का संगत रखना पड़ता है तब कहीं जाकर भगवान के दर्सन होते हैं ऐसे घर में रहते हुए गणेजी महराज के दर्सन नहीं होते चोटे बेटों की बातों का बुढिया माई की मन पर एसा परभाव पड़ा कि बुढिया माई अगले दिन ही अपने घर से चल दी चलते चलते उन्हें रास्ते में एक और बुढिया माई मिली वह उनसे पूछने लगी बहन भगवान का भजन करते कहां जा रही हो तो वह बोल कि भगवान के दर्शन करने जा रही हूं तो दूसरी बुढिया माई बोली कि अच्छा मंदिर जा रही हो वह बोली कि नहीं मंदिर नहीं में तो साख साथ गणे जी के दर्शन करने जा रही हूं तब दूसरी बुढिया माई बोली कि में भी तुमारे साथ चलती हूं तो वहे बोली चलो अब दोनों बुढिया माई गणेजी भगवान के भजन करती हुई चलती जा रही थी कुछ दूर पर उन्हें एक और बुढिया माई मिली वहे भी पूछने लगी कि कहा जा रही हो तो वहे बोली कि हम तो गणेजी महराज के साखसा दर्शन करने जा रहे हैं वहे भी उनके साथ चल दी अब तीनों बुढिया माई सीरी गणेजी महराज का भजन करते हुए आगे जा रही थी और चलती जा रही थी तब इन तीनों को गणेजी भागवान बड़ी शर्दा और खुशी के साथ देख रहे थी ये तीनों मेरा भजन कर रही है और मेरे दर्शन करना चाती है चलो इनकी परिक्षा ली जाएं परिक्षा लेने के लिए गणेजी महराज ने उनकी रास्ते में सोने की मोरों से भर एक थेला गिरा दिया पहली बुडिया माई भजन करती आगी निकल गई दूसरी बुडिया माई भी अपने ध्यान में मगन थी उनकी भी नजर थेली पर न पड़ी तीसरी बुडिया माई का पाम मोहरों की थेली पर पड़ा उन्होंने थेली उठा कर देखी इतने सारी सोन की मोहरे तीसरी बुडिया माय ने मोहरों की थेली उठाई और बोली मुझे दो गणे जी भगवान ने धन दिया है और वह थेली लेकर अपने घर को चल दी यहाँ देख कर गणे जी महराज मंद मंद मुस्कुराने लगी कुछ दूर पर चली गणे जी महराज ने सोने की इट गिरा दी पहली बुढिया माई को एक ठोकर लगी लेकिन उन्होंने ध्यान ने दिया वह आगे निकल गई दूसरी बुढिया माई को जब उससे ठोकर लगी तो उन्होंने देखा अरे यह तो सोने की इत है उन्होंने इत उठाई और वापस अपने घर को चल दी बोली जब गणेजी भगवान ने धन दिया है तो वन वन घूमने का क्या फाइदा अब पहले बुडिया माई गणेजी भगवान का भजन करती जा रही थी और चलती जा रही थी बार बार गणेजी महराज को पुकारती जा रही थी और दर्सनों की प्रातना करती जा रही थी इस बार गणेजी भगवान ने हीरों मोतियों के धेर पर बुडिया माई को गिरा दिया बुडिया माई ने देखा इतने सारे हीरे मोती लेकिन उसके मन में लालच नहीं आया वह बोली कि हे पर्बू अब आदे रास्ते में पीछा छुड़ाना चाते हो ऐसा कहकर गणेजी महराज का जेजेकारा बोलती और आगे चली भगवान ने खूब आंधी तूफान बरसाथ चलाई परन्तु बुढियां माई अपने पनसित तस नमस हुई बेसुद हो गई लेकिन भगवान का भजन नहीं छोड़ा तब गणेजी महराज बुढियां माई के सामने परगट हुए उन्हें दर्शन दिया और बोले कि बुढियां माई मांग क्या मांगती है तो वह बोली कि गणेजी महराज आखरी इच्छा आपके दर्शनों की थी आपने दर्शन देकर मे तेरा जीवन सफल बना दिया ऐसे कहकर बुढिया माई गणेजी महराज के चन्नों में गिर गई और वही उन्होंने प्राण त्याग दिये गणेजी महराज एक सुंदर विवान में उत्रे और स्वेम बुढिया माई को ले जाकर बेखुन ले गए तो दोस्तों यह कहानी आपको कैसे लगी आप हमें कमेंट बोक्स में बताईए कहानी सुनने वाले हुकारा बनने वाले सभी पे गणेजी महराज अपने करपा बनाए रखे सभी की मनों कामना पूरी करे तो प्रेंच से भोलिए गणेजी भगवान की जेहो